Hello guys, welcome to Chemboost again. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं Alkanes and cycloalkanes का lecture नंबर 17, जिसमें हम बेसिकली कवर करने वाले हैं sachse Mohr theory को। मैं आपको हाईली रिकमेंड करना चाहूँगा कि अगर आपने इससे पहले वाला lecture यानी बेयर स्ट्रेन थ्योरी वाले lecture को नहीं देखा है तो उसे ज़रूर देखें, तभी इस थ्योरी का फील आने वाला है। तो चलिए lecture को बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, अब हम समझते हैं Sachse Mohr theory of strainless rings को। लेकिन इससे पहले मैं आपको थोड़ा रिकैप करवाना चाहूँगा। इससे पहले वाले lecture में हमने बहुत ही अच्छे तरीके से कवर किया था बेयर स्ट्रेन थ्योरी को। वहाँ पर हमने देखा कि जो बेयर स्ट्रेन थ्योरी है वो सक्सेसिवली रिएक्टिविटी या स्टेबिलिटी एक्सप्लेन कर देती है फाइव मेंबर्ड या अगर हमारे पास रिंग में फाइव से लेस कार्बन एटम्स प्रेजेंट हो। लेकिन अगर हम बात करें सिक्स मेंबर्ड रिंग्स या हायर मेंबर्ड रिंग की, तो वहाँ पर बेयर स्ट्रेन थ्योरी उनकी स्टेबिलिटी या रिएक्टिविटी को एक्सप्लेन नहीं कर पाती। तो साचे और मोहर हमारे पास दो साइंटिस्ट थे। इन्होंने क्या किया कि cycloalkanes के मॉडल्स को री एग्जामिन किया और एक थ्योरी प्रपोज की जो थी Sachse Mohr theory of strainless rings. क्या कहती है sachse Mohr theory, आइए पहले रीड करते हैं। मैं सेगमेंट वाइज आपको समझाता जाऊंगा, बहुत ही इजी है, स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। According to this theory, the carbon atoms of a five-membered and smaller rings can be in a single plane as postulated by Baer, but in six-membered and larger rings they lie in different planes. कि हमारे पास ये थ्योरी कहती है कि अगर हम बात करें, अगर हमारे पास रिंग में फाइव कार्बन एटम्स प्रेजेंट हो या स्मॉलर रिंग्स यानी फाइव से कम कार्बन एटम्स प्रेजेंट हो, तो वो हमारे पास सिंगल प्लेन में हो सकते हैं, जैसा कि हमारे पास बेयर का एक पोस्टुलेट भी था। लेकिन अगर हम बात करें सिक्स मेंबर्ड या लार्जर रिंग्स की, तो वो डिफरेंट प्लेन्स में लाई करेंगे। यानी सिंपल सिंपल ये क्या कहना चाह रहा है, आगे चलते हैं। In other words, the rings containing five or less carbon atoms are either planar or very nearly planar, but those of six or more carbon atoms are essentially non-planar or puckered. कि सिंपल सिंपल सीधा सीधा क्या कहना चाह रहा है ये कि अगर हमारे पास रिंग्स में 5 या लेस कार्बन एटम्स प्रेजेंट हो तो वो या तो वो प्लेनर होंगे या नियरली प्लेनर होंगे। लेकिन अगर हम 6 या उनसे ज़्यादा कार्बन एटम्स वाले रिंग की बात करें तो वो नॉन प्लेनर होंगे या पकड़ होंगे। पकड़ वर्ड मतलब सिकुड़ना एक तरीके से। आगे चलते हैं। As a result of this puckering, each carbon atom retains its normal tetrahedral angle, जो कि होता है हमारे पास 109 degree 28 minute, and there is negligible और no strain in the molecule की जो हमारे पास ये पकरिंग हो रही है इसके कारण हर carbon atom normal tetrahedral angle को रिटेन कर लेता है, तो हमारे पास स्ट्रेन की गुंजाइश ही नहीं रहती। यानी अगर स्ट्रेन होता भी है तो वो काफ़ी नेग्लिजिबल होता है, क्योंकि हमारे पास बेयर स्ट्रेन थ्योरी का पोस्टुलेट क्या था कि एंगल स्ट्रेन कब आता है मॉलिक्यूल में या रिंग में, वो तब आता है जब हमारे पास नॉर्मल टेट्राहेड्रल एंगल से थोड़ी सी डेविएशन आई हो, कुछ डिस्टोर्शन आया हो। लेकिन अगर नॉर्मल टेट्राहेड्रल एंगल को ही रिटेन कर लिया तो काहे का एंगल स्ट्रेन, यानी no strain in the molecule है भी तो नेग्लिजिबल है। एक बार रिपीट कर लेते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। हमने देखा कि जो बेयर स्ट्रेन थ्योरी थी वो 5 मेंबर्ड या अगर उससे कम कार्बन एटम्स प्रेजेंट है रिंग में, उनकी रिएक्टिविटी और स्टेबिलिटी को तो एक्सप्लेन कर देता है काफ़ी इजीली। लेकिन अगर हम बात करें 6 मेंबर्ड रिंग या हायर रिंग्स की, तो वहाँ पर वो उनकी रिएक्टिविटी और स्टेबिलिटी को एक्सप्लेन नहीं कर सकता। तो sachse Mohr theory ने अपनी थ्योरी दी और उसका नाम था Sachse Mohr theory of strainless rings. इन्होंने कहा कि जो हमारे पास जो कार्बन एटम्स अगर 5 हैं रिंग में या उससे स्मॉलर रिंग्स है तो वो सिंगल प्लेन में होंगे, जैसा कि हमारे पास बेयर ने कहा था। लेकिन जो 6 मेंबर और लार्जर रिंग्स हैं वो डिफरेंट प्लेन्स में होंगे, यानी सीधा सीधा अगर रिंग्स में हमारे पास 5 या लेस कार्बन एटम्स हैं तो वो प्लेनर होंगे या नियरली प्लेनर होंगे। लेकिन अगर 6 और ज़्यादा कार्बन एटम्स प्रेजेंट हैं तो वो नॉन प्लेनर होंगे, या हम वर्ड यूज़ करते हैं पकड़। तो और इसी पकरिंग होने के कारण हमारे पास हर carbon atom normal tetrahedral angle को रिटेन कर लेता है और हमारे पास जो रिंग है उसमें स्ट्रेन नहीं रहता, या हम बोल सकते हैं अगर स्ट्रेन है भी तो वो काफ़ी नेग्लिजिबल है। अगर थोड़ा और डेप्थ में चलें हम तो हमारे पास sachse Mohr ने 2 पकड़ फॉर्म्स दी थी साइक्लोहेक्सेन की, चेन कंफर्मेशन, बोट कंफर्मेशन। हम चेन कंफर्मेशन को बोट कंफर्मेशन में कन्वर्ट कर सकते हैं simply by rotation about single bonds, और इसी वजह से हम इन्हें कंफर्मेशंस भी बोलते हैं साइक्लोहेक्सेन की, जो कि स्टीरियोकेमिस्ट्री में हम बहुत अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। फॉर द टाइमिंग आप इतना याद रखें। ये हमारे पास जैसे मूवीज़ में बीच दिखाते हैं वहाँ पर चेयर्स पड़ी रहती हैं, ये कुछ उस तरीके से है और ये बोट कंफर्मेशन है, ईजिली रिकॉग्नाइज हम कर सकते हैं। ये है हमारे पास 2 पकड़ फॉर्म्स ऑफ साइक्लोहेक्सेन, और इसी तरीके से हम हायर मेंबर रिंग्स में भी स्टेबिलिटी को एक्सप्लेन कर सकते हैं बाय using the concept of puckering of atoms in the molecules. तो ये तो हमारे पास sachse Mohr theory की स्टेटमेंट थी कि ये हमारे पास क्या कहना चाह रही है। तो आप इसे नोट कर लीजिए। फिर इस थ्योरी के बेस पर भी हमारे पास कुछ क्वेश्चंस अराइज होते हैं, फिर हम उन्हें समझने की कोशिश करते हैं, थोड़ा और इलेबोरेट करते हैं इस थ्योरी को। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, अब थोड़ा और छानबीन करते हैं इस थ्योरी में। अब देखिए, इस थ्योरी ने ये डिक्लेयर कर दिया कि जो हायर मेंबर रिंग्स हैं वो स्टेबल हैं, लेकिन आपको पता है डियर कि हमारे पास जो हायर मेंबर रिंग्स होते हैं उन्हें सिंथेसाइज करना काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है। और बेयर स्ट्रेन थ्योरी में अगर आपको याद हो तो वहाँ पर हमने देखा था कि अगर रिंग स्टेबल है तो वो जल्द से बनेगी, लेकिन अगर रिंग अनस्टेबल है तो उसे सिंथेसाइज करना काफ़ी डिफ़िकल्ट है। लेकिन sachse Mohr theory कह रही है कि जो हायर रिंग्स हैं वो स्टेबल है, लेकिन फिर भी उन्हें सिंथेसाइज करना डिफ़िकल्ट क्यों है? तो बेसिकली डियर, हमारे पास अगर रिंग को सिंथेसाइज करना डिफ़िकल्ट है तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो अनस्टेबल हो, कुछ और भी फैक्ट्स होते हैं जो उसके सिंथेसिस को डिफ़िकल्ट बनाता है। अब वही हम देखते हैं कि आखिर वो क्या है। आइए रीड करते हैं, बहुत ही मज़ेदार बात है। Bayer's assumption that a compound difficult to synthesize is necessarily is not correct. Actually, for ring closure to occur, it is essential that the two ends of a carbon chain possessing the functional group must come sufficiently close together to react with each other. कि हमारे पास बेयर के अकॉर्डिंग जो ये बात है कि अगर वो अनस्टेबल है तो उसे सिंथेसाइज करना डिफ़िकल्ट होगा, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है, क्योंकि हमारे पास ये कहता है अगर मान लीजिए ये हमारे पास वो कार्बन की चेन है और इसके एंड पर फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट हैं, और तो ये कहते हैं कि अगर हमारे पास रिंग को क्लोज होना है तो ये सफिशिएंट है कि जो एंड पर हमारे पास फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट हो वो पास पास आएँ और रिएक्ट करें। लेकिन अब आप बताएँ, अगर हमारे पास हमें लार्जर रिंग की फॉर्मेशन करनी है तो ऑब्वियस सी बात है जो कार्बन चेन होगी वो भी लार्ज होगी, तो हमारे पास बहुत कम चांस होंगे कि जो कार्बन के एंड है जिन पर फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है वो पास पास आएँ, और इसी वजह से हमारे पास डिफ़िकल्टी होती है लार्जर रिंग को सिंथेसाइज करने में। यही बात हमने यहाँ लिखी है, evidently larger the ring to be synthesize, larger must be the chain from which it is made and hence less chances of the two ends of the same chain approaching each other.
अब लेकिन एक और चीज़ भी तो हो सकती है। अब ये वो कार्बन चेन है, काफ़ी लेंथ है इसकी और इसके कार्बन एंड पर फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है, तो हमारे पास विद इन द मॉलिक्यूल तो ये पास पास नहीं आ रहे, मतलब इंट्रा मॉलिक्यूलर कंडेंसेशन तो नहीं हो रही। लेकिन अगर हम ऐसी ही चेन एक और ले आएँ तो हमारे पास जो कार्बन एंड है तो, तो वो पास पास आ सकते हैं, यानी इंटरमोलिकुलर कंडेंसेशन तो हो सकती है। तो इसी वजह से इंट्रामोलिकुलर कंडेंसेशन ना होकर इंटरमोलिकुलर कंडेंसेशन काफ़ी ईजिली होती है। हमारे पास एक कंपटीशन रहता है कि इंट्रामोलिकुलर कंडेंसेशन हो या इंटरमोलिकुलर कंडेंसेशन हो, लेकिन इंटरमोलिकुलर कंडेंसेशन हमारे पास प्रीडोमिनेट करती है और इसी वजह से हमारे पास ये डिफ़िकल्ट होता है सिंथेसाइज करना, क्योंकि हमारे पास ये कंपटीशन लगा रहता है कि इंट्रामोलिकुलर कंडेंसेशन हो या इंटरमोलिकुलर कंडेंसेशन हो। लेकिन जनरली हमारे पास इंटरमोलिकुलर कंडेंसेशन बहुत अच्छे तरीके से होती है। क्यों? क्योंकि अगर हमारे पास जो कार्बन चेन है वो लार्जर है तो काफ़ी कम चांस है कि इसके एंड पे जो फंक्शनल ग्रुप है वो पास आए। अब वो पास आएंगे तभी तो रिएक्ट करेंगे, लेकिन अगर हम एक और चेन ले लें तो काफ़ी ईजिली इनके जो एंड ग्रुप हैं वो पास पास आएंगे, रिएक्ट करेंगे और हमारे पास फॉर्मेशन हो जाएगी, यानी रिंग क्लोजर हो जाएगा इजी तरीके से। तो यही बात हमने यहाँ लिखी है, under these conditions there would be greater probability for the two different chains coupling together, two different chains coupling together, इसे हम बोलते हैं intermolecular condensation, rather than the two ends of the same chain, rather than the two ends of the same chain undergo the ring closure, जिसे हम इंटरमोलिकुलर कंडेंसेशन भी बोलते हैं। यहाँ हमने दिखाया भी है, थोड़ी और पिक्चर क्लियर होगी। ये कोई लॉन्ग चेन ली, इसके एंड पर फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है। अब ये पास पास आई रिएक्ट करेंगे तो इंट्रामोलिकुलर कंडेंसेशन होगी और इसकी इस तरीके से हमारे पास रिंग क्लोजर होगा। लेकिन अगर हम यहाँ पर अलग अलग चेन ले लें, यानी हमारे पास इंटरमोलिकुलर कंडेंसेशन हो जाए तो रिंग का क्लोजर कुछ इस तरीके से होगा और इंटरमोलिकुलर कंडेंसेशन हमारे पास काफ़ी ईजी तरीके से हो जाती है। रिपीट करना है, रिपीट कर लेते हैं। देखिए हमारे पास जो हायर रिंग्स होते हैं उन्हें सिंथेसाइज करना डिफ़िकल्ट होता है और बेयर स्ट्रेन थ्योरी कहती है कि जो चीज़ जितना स्टेबल होगी उतना जल्दी सिंथेसाइज होगी, लेकिन अगर अनस्टेबल है तो उसे डिफ़िकल्ट है सिंथेसाइज करना। लेकिन हमारे पास ऐसा हमेशा नहीं होता कि वो अनस्टेबल है इसीलिए ही उसे सिंथेसाइज करना डिफ़िकल्ट है। हमारे पास यहाँ पर इस sachse Mohr theory ने बताया कि अगर हमारे पास लार्जर रिंग की फॉर्मेशन करनी है तो ऑब्वियस सी बात है लार्जर चेन की जरूरत होगी और लार्जर चेन में हमारे पास ऐसा ज़रूरी नहीं है कि सफिशिएंटली क्लोज आ जाए कार्बन के एंड पर जो फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट हैं। इसी वजह से हमारे पास इंट्रामोलिकुलर कंडेंसेशन ना होकर कौन सी कंडेंसेशन होती है, इंटरमोलिकुलर, यानी टू डिफरेंट चेन हम लेते हैं। और यही हमारे पास कंपटीशन लगा रहता है कि इंट्रामोलिकुलर हो या इंटरमोलिकुलर, इसी वजह से हमारे पास सिंथेसिस डिफिकल्ट हो जाती है। लेकिन हमारे पास कौन ज़्यादा प्रेफरेबल है? इंटरमोलिकुलर कंडेंसेशन ज़्यादा प्रेफरेबल है। किस तरीके से आप यहाँ देख सकते हैं, इंट्रा हो तो कुछ इस तरीके से और अगर इंटरमोलिकुलर हो तो वो कुछ इस तरीके से। होपफुली फील आया होगा आपको sachse Mohr theory का। तो it is all about today and Sachse Mohr theory. एक बार समराइज करते हैं हमने क्या क्या किया। सबसे पहले हमने बेयरस्टेन थ्योरी का थोड़ा रिकैप लिया, उसको देखते हुए हमने sachse Mohr theory का बहुत अच्छे तरीके से फील लिया, उसकी स्टेटमेंट को समझा। देन कुछ क्वेश्चंस पॉपअप होते थे इस थ्योरी से रिलेटेड भी हमने उसको आंसर करने की कोशिश की। और हमारे पास ये इस चैप्टर का यानी Alkanes and cycloalkanes का लास्ट lecture है। होपफुली lectures आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहे होंगे। आप अपनी फीडबैक हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इन lectures को शेयर करें ताकि उन्हें भी इनका बेनिफिट मिल सके। तो चलिए till next video, keep learning, keep growing.